नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज बात करेंगे एक सीरीज़ के बारे में, नाम है Life Hill Gayi, आई है Disney-plus-Hotstar पे और इसके डायरेक्टर हैं प्रेम मिस्त्री। दोस्तों Review की शुरुआत करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे कि यदि आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर ही कर लीजिएगा, क्योंकि Web Series और मूवीज़ के Review के साथ साथ आपको यहाँ मिलती है OTT की दुनिया की हर जानकारी। और दोस्तों इस सीरीज़ में कहानी बिल्कुल ही कहिए कि कमज़ोर है, बहुत ही एक सपाट किस्म की कहानी है। जितना आपने ट्रेलर में देखा होगा उतना ही कि यहाँ आप देखते हैं देव यानी Divyandu को और उनकी बहन है कल्कि यानी कि Kusha Kapila. और फिर इन लोगों को इनके दादाजी एक गांव में बुलाते हैं, उत्तराखंड के गांव में, जहां इनकी एक प्रॉपर्टी है, एक होटल है जो कि सालों से बंद पड़ा है। और दादाजी ये कहते हैं कि जो भी इस होटल को अच्छे से चलाएगा और इसको फिर आगे ले जाएगा उसके नाम वो अपनी प्रॉपर्टी कर देंगे। और इन दोनों भाई बहनों के बीच में एक तरह से कंपटीशन शुरू हो जाता है। तो दोस्तों अगर आपको ये लगता है कि ये कोई बहुत ही सीरियस कहानी है और यहाँ आप ये देखेंगे कि दोनों लोग किस तरह से कंपटीशन कर रहे हैं और अपना अपना एफर्ट डाल रहे हैं, बिजनेस की प्लानिंग हो रही है, इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है, एक्सपेंशन की बात हो रही है, या फिर यहाँ कोई मार्केटिंग स्ट्रेटजी वगैरह अपनाई जाए कि दोनों लोग एक दूसरे को मात देने के लिए कुछ ज़्यादा ही बढ़ चढ़ के कर रहे हैं, तो कुछ भी ऐसा नहीं है। इस सीरीज़ में सब कुछ बहुत ही आसानी से हो रहा है। एक बचकानी टाइप की ये सीरीज़ है जहां आपको बुद्धि लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और ये जो कहानी है ये एक सपाट तरीके से चलती चलती चली जाती है। हालांकि इसमें रिलेशनशिप की भी बात है, इसमें फिर आप कहीं लव वाला एंगल भी देखते हैं, लेकिन इस सीरीज़ की जो सबसे ख़राब बात है वो ये कि यहाँ आपको डेप्थ नहीं दिखती है, न ही कहानी में, न ही कैरेक्टर्स में, और न ही कोई ऐसा आपको सिचुएशन देखने को मिलता है। तो बिल्कुल कॉमिक जैसी ये सीरीज़ है, बचकानी जैसी बातें, कुछ कुछ बातें होती है, कुछ मतलब रखने की कोशिश तो की गई है उतार चढ़ाव, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं पाया है। तो बिल्कुल ही एक फ्लैट ये सीरीज़ है। हालांकि बीच बीच में एक दो जगह ऐसा है जहां आपको जो वन लाइनर्स हैं या जो थोड़ी कॉमेडी है वो ठीक लगती है, लेकिन इतने के लिए मुझे नहीं लगता कि आप छः एपिसोड झेलना चाहेंगे। और ये आधे आधे घंटे के एपिसोड हैं, तो आपके जीवन के तीन घंटे जाने वाले हैं, जिसमें आपको ना कोई एंटरटेनमेंट मिलने वाला है, ना आपको इमोशन देखने वाले हैं, और ना ही कोई ऐसी कहानी देखने वाले हैं जिसको देख करके आप कहें कि हाँ भाई मैं तो हिल गया। तो यहाँ ऐसा कुछ नहीं है। आप इस सीरीज़ को देख करके हिलते ज़रूर हैं, लेकिन अलग तरीके से। आप ये सोचते हैं कि आखिर बनाने वाले ने क्या सोच करके बनाया, कैसे लिखा और किस तरह से एग्जीक्यूट किया। अब यहाँ कलाकार देखिए एक से बढ़ के एक है। Divyandu आपको यहाँ दिखते हैं, यहाँ विनय पाठक हैं, यहाँ कबीर बेदी हैं, Kusha Kapila आप यहाँ देखते हैं, और फिर यहाँ आप देखते हैं मुक्ति मोहन को, दूसरे और भी कलाकार हैं।
लेकिन यहाँ जब कहानी में, राइटिंग में, स्क्रीन प्ले में जब कोई दम नहीं हो तो कलाकार ही आखिर क्या कर लेगा। तो कुल मिलाकर के दोस्तों इस सीरीज़ में जो सबसे अच्छा आपको लगता है वो है उत्तराखंड के पहाड़ को देखना, वहाँ की खूबसूरती को देखना। बाकी इस सीरीज़ में देखने लायक कुछ है तो है नहीं। और जो मेरी रेटिंग है दोस्तों इस सीरीज़ के लिए वो बिलो से भी एवरेज है। बस थोड़ा बहुत मैं ये ये कंसिडर कर रहा हूँ कि यहाँ कुछ जो पंचेज हैं, एक दो वन लाइनर्स मुझे ठीक लगे थे और इसीलिए जो मेरी रेटिंग है वो है पाँच में से दो की। तो दोस्तों आज बस इतनी ही बात। आपको ये Review कैसा लगा मुझे Comment करके बताइएगा और आपने अगर ये सीरीज़ देखी है तो भी मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। धन्यवाद।